हे हाय फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? <laughs> I hope अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स, आज फिर से एक लेटेस्ट और यूनिक वीडियो लेकर आया हूं। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियोस पे मैं आप सभी को बताने वाला हूं, अगर आप एक ई कॉमर्स है, ई कॉमर्स बिजनेसमैन है, अगर आप भी ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पे अपने प्रोडक्ट को सेल करते हैं तो आज के ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। जैसे कि मैंने कहा, आज के इस वीडियोस पे मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि shiprocket के पैनल पे, जी हाँ दोस्तों, shiprocket के पैनल पे आप अपने कस्टमर्स के ऑर्डर को किस तरीका से प्रोसेस कर सकते हैं, किस तरीका से ऑर्डर को आप shiprocket के पैनल पे ऐड कर सकते हैं एंड कैसे आपको शिपिंग लेवल जनरेट करना है, किस तरीका से आपको कोरियर को बुक करना है, किस प्रकार से शिपिंग लेवल को आप प्रिंट आउट कर सकते हैं, पार्सल पे किस प्रकार से आप उसको लगा सकते हैं एंड पार्सल को कैसे पैक करना है, वेट डायमेंशन वगैरह किस प्रकार से आपको सारा मैनेजमेंट करना है, पूरी डिटेल्स में मैं आज के इस वीडियोस पे आपको बताने वाला हूं कि ऑर्डर को बुक करने से लेकर पैकिंग करने तक क्या-क्या प्रोसेस होता है, पूरी डिटेल्स मैं एक ही वीडियो पे कवर करने वाला हूं। तो प्लीज़ I request you, आप इस वीडियोस को the end यानी लास्ट तक देखने का कोशिश जरूर कीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियोस को फटाफट शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले चलिए मैं आपको shiprocket के पैनल पे यानी shiprocket के वेबसाइट पे आपको सबसे पहले मैं ऑर्डर को किस प्रकार से ऐड करना है ये हम सीख लेते हैं। तो मैं आ चुका हूँ shiprocket के वेबसाइट पे। देखिए यहाँ पे shiprocket पे मैं लॉग्ड इन हूँ। आपका जो भी shiprocket पे अकाउंट है, अगर आपके अकाउंट नहीं है तो shiprocket कोरियर पार्टनर जो इसमें आप किस तरीके से अकाउंट बना सकते हैं, कैसे रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, इसके ऊपर भी मैंने एक वीडियोस बना के अपने इसी यूट्यूब चैनल्स पे रखा है। सो अगर आप चाहते हैं, अगर आपको नहीं पता है तो आप मेरे चैनल्स पे जाके चेक कीजिए आपको shiprocket पे कैसे रजिस्ट्रेशन करना है, कैसे अपना अकाउंट बनाना है, वो वीडियो देखकर आप सीख सकते हैं, बना सकते हैं। वो वीडियो आपको इसी चैनल्स पे मिल जाएगा। तो shiprocket पे आपको फटाफट लॉग इन कर लेना है, आपका जो भी अकाउंट वगैरह है। Then उसके बाद यहाँ पे आपको ऑर्डर का ऑप्शन दिखेगा, ऑर्डर के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऑर्डर के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो भैया आपके पास एक न्यू पेज ओपन हो जाएगा। Then उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए प्लस ऐड ऑर्डर का ऑप्शन दिख रहा है, ये वाले बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप ऐड ऑर्डर पे क्लिक करते हैं, यहाँ पे आपको आपके कस्टमर्स के कुछ डिटेल्स है जो कि आपको यहाँ पे प्रोवाइड करना पड़ेगा। आपके कस्टमर्स का यहाँ पे मोबाइल नंबर आपको डालना है, आपके कस्टमर्स का यहाँ पे आपको फुल नेम डालना है, then यहाँ पे कस्टमर्स का ईमेल आईडी डालना है। ये ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो कस्टमर्स का मेल आईडी डाल सकते हैं, बट मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप कस्टमर्स का मेल आईडी को जरूर यहाँ पे डालिएगा, ताकि आपके कस्टमर्स को जो भी डिटेल्स है कोरियर से रिलेटेड जो भी अपडेट है ना, वो आपके कस्टमर को मेल के थ्रू पल पल मिलते रहेगा। एंड यहाँ पे आपको कंप्लीट एड्रेस डालना है, जो भी फुल एड्रेस है। एंड यहाँ पे आपके कस्टमर्स का जो नियर बाय लैंडमार्क होता है, लैंडमार्क डालना है। एंड यहाँ पे भैया सिटी का पिन कोड डालना है। पिन कोड डालते ही ऑटोमेटिकली ये सिटी, स्टेट और कंट्री डिटेक्ट कर लेगा shiprocket। Then इसके बाद आपको नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे आपको पिकअप डिटेल्स एंड उसके बाद फिर ऑर्डर डिटेल, देन उसके बाद फिर पैकेज डिटेल्स डालना है। तो चलिए सबसे पहले हम यहाँ पे कस्टमर्स के डिटेल्स को फिल कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स, कस्टमर्स के डिटेल्स फिल करने के बाद हमें नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना। जैसे ही हम नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको आपके जो पिकअप डिटेल्स है, अगर आप जब अकाउंट को बनाए थे, ओपन किए थे, जब आप अकाउंट रजिस्टर किए थे उस टाइम पे आपने अपने पिकअप एड्रेस डाले थे। पिकअप एड्रेस होता है आपका शॉप का, आपका लोकेशन जहाँ पे आप है, जहाँ से कोरियर बॉय आएगा और कोरियर आपसे पिकअप करके लेकर जाएगा और आपके कस्टमर्स को वो डिलीवर करेगा, तो उसको हम कहते हैं पिकअप एड्रेस। सो यहाँ पे आपको पिकअप एड्रेस अपना सेलेक्ट कर लेना है। मैं ये वाला पिकअप एड्रेस सेलेक्ट करता हूँ, देन नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देना है। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते ही आपके पास यहाँ पे एक ऑर्डर आईडी ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा, ऑर्डर डेट ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाएगा, ऑर्डर चैनल जो यहाँ पे कस्टम आपको सेलेक्ट कर लेना है अगर आप मैनुअली कर रहे हैं तो। इसके बाद यहाँ पे आपको प्रोडक्ट का नाम दे देना है, जो भी आप प्रोडक्ट आपके कस्टमर्स को भेज रहे हैं यहाँ पे आपको प्रोडक्ट के डिटेल्स देना है। जैसे यहाँ पे मैं लिखता हूँ R O D road go mic product है ये, एंड उसके बाद यूनिट प्राइस मैं लिख दूंगा यहाँ पे थर्टी सिक्स, छत्तीस सौ रुपये। क्वांटिटी जितना पीस है यहाँ पे आपको डाल देना है, यहाँ पे क्वांटिटी वन पीस है, प्रोडक्ट कैटेगरीज कुछ नहीं है। देन इसके बाद यहाँ पे पेमेंट डिटेल्स पे आपको ये इंपॉर्टेंटली सेलेक्ट करना है कि आपका पार्सल प्रीपेड है या फिर कैश ऑन डिलीवरी है। प्रीपेड होता है अगर आपके कस्टमर्स आपको पहले ऑर्डर कर दिया है तो आप प्रीपेड के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। अगर आपके कस्टमर्स आपको पहले पेमेंट नहीं किया है, कैश ऑन डिलीवरी में आप भेज रहे हैं तो आपको सीओडी यहाँ पे सेलेक्ट करना है। मैं फिलहाल इसको सीओडी में भेज रहा हूँ तो सीओडी ऑप्शन मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। देन इसके बाद नेक्स्ट के बटन पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट के बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे हमें हमारे पैकेज के कुछ डिटेल्स पूछेगा, कितना वेट का पैकेज है, केजी में इनको बताना है। एंड उसके बाद वॉल्यूमेट्रिक वेट जो है यहाँ पे निकल के इंटर कैलकुलेट करना है, पैकेज का डिटेल देना है, डायमेंशन बताना है, सेंटीमीटर में हमें यहाँ पे डायमेंशन बताना है, हाइट वेट सब कुछ का यहाँ पे जो हमारा पैकेज है उसका विथ हाइट जो भी है यहाँ पे हमें सेंटीमीटर्स पे बताना है। एंड इसके बाद जो है फिर हमें ऐड ऑर्डर पे क्लिक कर देना है। जैसे ही ऐड ऑर्डर के बटन पे क्लिक करते हैं आपके ऑर्डर ऐड हो जाएगा एंड उसके बाद आप उस ऑर्डर को शिप कर सकते हैं। तो चलिए मैं पहले यहाँ पे जो मेरा पैकेज है उसको हम एग्जैक्ट वेट करेंगे एंड उसका जो डायमेंशन है वो डालेंगे। सो फ्रेंड, जैसे कि मैंने कहा मैं रोड का ये जो है वीडियो गो माइक भेज रहा हूँ मेरे कस्टमर्स को, तो इसका वेट मुझे करना है क्योंकि वहाँ पे डायमेंशन पे डालना है। तो इसका वेट देखिए वन जीरो पॉइंट यानी एक सौ पंचानवे ग्राम इसका वेट हो रहा है। ये वीडियो गो माइक का एक सौ पंचानवे ग्राम वेट है यानी दो सौ ग्राम वेट है। तो मैं ये वेट को जो है वहाँ पे डालूंगा, लेकिन इस वेट को, ये तो हमारा वेट हो गया। एंड इसके बाद वहाँ पे कुछ डायमेंशन का डिटेल था, तो डायमेंशन डालने के लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसको जो भी आप कोरियर बैग में पैक करना चाहते हैं ना, ये देखिए कोरियर बैग है, इसमें मैं पैक करके भेजूंगा। तो इस कोरियर बैग का जो डायमेंशन है ना वही हमें डालना है। इसकी लेंथ कितना है, विथ कितना है वो आपको डालना है। तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा, इसको पहले आपको पैकिंग कर लेना है, या तो फिर अगर आप पैकिंग नहीं भी करेंगे तो ये कोरियर बैग आप कौन सा साइज का यूज कर रहे हैं आपको पता ही होगा, वही कोरियर बैग का साइज जो है डायमेंशन आप उस पर ईजिली डाल दीजिए कोरियर बैग पे, आपको कोई इशू नहीं है। इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से पैकिंग कर देता हूँ, इसमें कोरियर बैग के अंदर डाल के इसको मैं पैकिंग कर दूंगा एंड जो शिपिंग लेवल जनरेट करेंगे इस पर हम लगा देंगे, अटैच कर देंगे। सो प्रोडक्ट का वेट एंड डायमेंशन हमें पता चल गया क्योंकि हमने वेट स्केल पे इसका वेट कर लिया। तो यहाँ पे केजी में बोल्डर डालने के लिए तो मेरा ग्राम पे हुआ तो मैं क्या करूँगा, zero point one ninety five, एक सौ पंचानवे ग्राम था ये मैं लिख दूंगा। एंड डायमेंशन जो मैं यूज कर रहा हूँ यहाँ पे वो फाइव सेंटीमीटर का है, मेरा फाइव फाइव थ्री सेंटीमीटर का मेरा पैकेज का डायमेंशन है। आपका जो भी डायमेंशन हो विथ हाइट एंड लेंथ के अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे दे देना है और उसके बाद ऐड ऑर्डर पे क्लिक कर देना। जैसे ही ऐड ऑर्डर के बटन पे आप क्लिक करते हैं आपका ऑर्डर भैया shiprocket के पैनल पे ऐड हो जाएगा और उसको आप आगे कोरियर शिफ्ट कर सकते हैं। तो देखिए ये मैंने एक ऑर्डर ऐड किया, ये मेरा सीओडी में छत्तीस सौ रुपये में ऐड हो चुका है। अब यहाँ पे शिप नाउ का बटन है, अगर इस पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखिए शिप नाउ के बटन पे क्लिक करते ही यहाँ पे कोरियर का जो पार्टनर है ना, अमेजॉन कोरियर हो गया, ई कॉम एक्सप्रेस कोरियर हो गया, डिलीवरी सरफरेस हो गया, ये सभी कोरियर दिखा रहा है। कौन कितना चार्ज करेगा यहाँ पे अमाउंट आपको दिख रहा होगा। देखिए ये अमाउंट यहाँ पे दिख रहा है कि कौन वाला कौन सा कोरियर कितना चार्ज करेगा। ये डिलीवरी में दो सौ आठ रुपये है, ई कॉम एक्सप्रेस में एक सौ पचास रुपये का है। तो इस प्रकार से ये सभी के सभी कोरियर चार्ज आपको दिख रहा है। जिस कोरियर के थ्रू आपको भेजना है शिप नाउ के बटन पे क्लिक कर देना। देखिए जैसे मैं ई कॉम एक्सप्रेस में एक सौ पचास रुपये भेज रहा हूँ तो मैं शिप नाउ के बटन पे क्लिक कर रहा हूँ, लेकिन नहीं हो रहा है। क्यों? क्योंकि मेरे वॉलेट में यहाँ पे बैलेंस नहीं है। तो मिनिमम पाँच सौ रुपये का रिचार्ज कर सकते हैं हम shiprocket पे। सबसे पहले यहाँ पे रिचार्ज वॉलेट का ऑप्शन है, इस पर मैं क्लिक करता हूँ एंड यहाँ पे पहले पाँच सौ रुपये मैं रिचार्ज कर लेता हूँ। कंटिन्यू कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करूँगा, पाँच सौ रुपये यहाँ पे रिचार्ज करते हैं हम, पेमेंट कर देते हैं। देन उसके बाद हम जो कोरियर को वो शिफ्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं यूपीआई पेमेंट मतलब जो होता है क्यूआर कोड से ही कर देता हूँ, फ़ोन पे से। क्यूआर कोड को मैं यहाँ पे ओपन किया हूँ, देन फ़ोन पे फटाफट से हम ओपन कर लेते हैं एंड अपने मोबाइल फ़ोन से इस क्यूआर कोड को फ़ोन पर फ़ोन पे से मैंने स्कैन किया एंड यहाँ से मैं करता हूँ पेमेंट मोबाइल फ़ोन से। तो ये वाला जो पेमेंट है फाइव हंड्रेड रुपीज़ यानी shiprocket के वॉलेट पे ये रिचार्ज हो गया होगा। थोड़ा देर वेट करते हैं, ये ऑटोमेटिकली रेड है। देखिए ये हो गया रिचार्ज सक्सेसफुल। फाइव हंड्रेड रुपीज़ का जो रिचार्ज था ये हमारे सक्सेसफुली हो चुका है। मेरा वॉलेट पे shiprocket का पहले से दो सौ दस रुपये माइनस था तो वो कट होकर दो सौ अस्सी रुपये यहाँ पे वॉलेट पे बैलेंस आ चुका है। अब मैं इस ऑर्डर को अगर शिप नाउ के बटन पे क्लिक करता हूँ तो ये मैं अब शिप कर सकता हूँ यानी भेज सकता हूँ। ई कॉम कोरियर के थ्रू भेजूंगा, वन फिफ्टी।
शिप नाउ के बटन पे मैंने क्लिक किया। देखिए शिप नाउ के बटन पे क्लिक करते ही शेड्यूल योर पिकअप, पिकअप को कब मैं शेड्यूल करना चाहता हूँ, कौन सा दिन, टुडे आज होगा नहीं, क्योंकि 12 बजे से पहले, 12 बजे से पहले अगर मैं बुकिंग डालता, जो भी दिन 12 बजे से पहले अगर मैं सुबह सुबह के टाइम पे बुकिंग करूंगा shiprocket पे, तो सेम डे पिकअप हो जाएगा हमारा कोरियर। अगर 12 बजे के बाद हम करते हैं तो सेम डे पिकअप करने के लिए कोरियर बॉय नहीं आएगा। नेक्स्ट डे जो होता है दूसरा दिन, फिर कोरियर बॉय 12 बजे से पहले आएगा। तो मैं टुडे होगा नहीं, मैं टुमारो सेलेक्ट करता हूँ, देन शेड्यूल पिकअप पे क्लिक कर देता हूँ। शेड्यूल पिकअप पे क्लिक करते ही ये जो भैया हमारा ऑर्डर था ना, ये हमारा ऑर्डर शिप भी हो चुका है, इसका शिपिंग लेवल भी जनरेट हो चुका है। देखिए अब क्या करेंगे हम, यहाँ पे ready to ship, ready to ship है ना, इस पे क्लिक करेंगे। रेडी टू शिप के बटन पे क्लिक करते ही जो अभी हमने एक कोरियर बुक किया ना, देखिए ये वाला पिकअप शेड्यूल हो चुका है। एंड इसके बाद यहाँ पे डाउनलोड मैनिफेस्ट है, मैनिफेस्ट को हमें डाउनलोड करना है और यहाँ पे 3 डॉट पे क्लिक करेंगे तो डाउनलोड लेवल, शिपिंग लेवल पे हम पहले यहाँ पे डाउनलोड लेवल कर लेते हैं। शिपिंग लेवल जो है कोरियर का ऊपर जो हमें चिपकाना है पैकेट के ऊपर, वो शिपिंग लेवल को हम डाउनलोड कर लिया। देन डाउनलोड मैनिफेस्ट पे क्लिक करना। अब ये मैनिफेस्ट क्या होता है मैं आपको थोड़ा बता दूं, मैनिफेस्ट क्या होता है, इसको मैं प्रिंट आउट करके दिखाऊंगा मैनिफेस्ट क्या होता है। एंड उसके बाद मैं आपको डिटेल्स में मैनिफेस्ट के बारे में बताऊंगा कि मैनिफेस्ट आपको क्यों डाउनलोड करना है और प्रिंट आउट क्यों निकालना है। तो मैंने मैनिफेस्ट को भी डाउनलोड कर लिया है एंड शिपिंग लेवल जो था वो भी डाउनलोड कर लिया। दोनों को चलिए मैं सबसे पहले प्रिंटर पे प्रिंट आउट करता हूँ एंड फिर कोरियर वगैरह पे कैसे इसको चिपकाना है वो सारी चीज़ दिखाता हूँ। सो फ्रेंड्स फाइनली दोनों पीडीएफ मैंने यहाँ पे ओपन किया। ये देखिए ये है मेरा शिपिंग लेवल, इसको मैं पहले प्रिंट आउट करता हूँ। यहाँ पे प्रिंटर जो भी आप यूज करते हैं प्रिंट आउट पे आपको प्रिंट देना है। प्रिंट देने के बाद ए फोर साइज पेपर ठीक है। एंड यहाँ पे हम टू करते हैं, black and white copies all paper size A four paper purchase ठीक ठीक है, फिट टू प्रिंटेबल एरिया नहीं डिफ़ॉल्ट। देन सो फाइनली देन इसके बाद हमें प्रिंट के बटन पे क्लिक कर देना। जैसे ही हम प्रिंट के बटन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे स्टार्ट प्रिंटिंग पे मैं क्लिक करता हूँ तो ये जो है हमारा प्रिंट आउट होके बाहर आना शुरू हो जाएगा इस प्रकार से। सो फ्रेंड्स इधर देखिए जो शिपिंग लेवल है ना, मेरा प्रिंटर पे मैंने प्रिंट आउट दिया है, इधर यहाँ पे प्रिंटर है, शिपिंग लेवल हमारा इस प्रकार से प्रिंट आउट होके बाहर आ रहा है देखिए। सो फ्रेंड्स फाइनली जो है शिपिंग लेवल मेरा यहाँ पे देखो आप प्रिंट आउट होके बाहर आ चुका है शिपिंग लेवल। अब क्या करेंगे, इसको हम अपने कोरियर जो है ना, ये कोरियर बैग पे इस तरीका से डाल देंगे, क्योंकि ये सीओडी का है तो सीओडी अमाउंट वगैरह सब कुछ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। सो फ्रेंड्स फाइनली देखिए पैकेट के ऊपर मैंने ये जो शिपिंग लेवल था ना, शिपिंग लेवल को मैंने इसके ऊपर अटैच कर दिया एंड पैकेट जो है हमारा पूरी तरीका से पैक हो चुका है, यानी ये अब रेडी है। जैसे ही कोरियर बॉय हमारे पास आता है ये वाला पैकेट हमें उनको दे देना है, हैंड ओवर कर देना है। लेकिन उससे पहले जो मैंने कहा मैनिफेस्ट, ये देखिए ये shiprocket की तरफ से जो ये मैनिफेस्ट है ना, ये आपको इस प्रकार से प्रिंट आउट निकाल लेना। और जब आप कोरियर अपना कोरियर जब आप डिलीवरी बॉय यानी कोरियर बॉय को जब आप देंगे, उनके हैंड ओवर करेंगे, देने के टाइम पे यहाँ पे क्या करना है आपको, कोरियर बॉय से देखिए पिकअप टाइम, एफएफ का नाम, सिग्नेचर, उनका फ़ोन नंबर, ये सारी डिटेल्स यहाँ पे आपको साइन करवा लेना है। कोरियर बॉय से साइन करके ये आपको रख लेना है मैनिफेस्ट इसका है। इसीलिए इनकेस कभी अगर कोरियर आपका लॉस्ट हो जाता है, खो जाता है या फिर पिकअप नहीं होता है ऑनलाइन पे, तो ये आपको रखना पड़ेगा। यहाँ पे डिलीवरी बॉय जो पिकअप करने आता है उनका पूरी डिटेल्स फिलअप करवा के, साइन उन करवा के आपको ये अपने पास में रख लेना है as a proof. So friends finally आज के इस वीडियोस पे मैंने आपको पूरा प्रोसेस, जी हाँ दोस्तों पूरा प्रोसेस, ऑर्डर को किस तरीका से ऐड करना है, कैसे शिपिंग लेवल को जनरेट करना है, प्रिंट आउट कैसे करना है एंड कोरियर में कैसे आपको पैकेट करना है, पैकेजिंग करना है, पूरी डिटेल्स आज के इस वीडियोस पे मैंने आपको पूरी विस्तार के साथ में बताया। सो आई होप आज का ये वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, एक लाइक तो बनता है, लाइक जरूर कीजिएगा। एंड अभी भी अगर आपके मन पे किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है तो नीचे भैया कमेंट बॉक्स हमेशा मेरा वीडियोस का खुला हुआ होता है, ऑब्वियसली आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। सो मैं मिलता हूं एक लेटेस्ट और यूनिक वीडियो के साथ। फिलहाल आज के इस वीडियोस पे इतना ही। जाते जाते एक छोटा सा और आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप पहली बार हमारे वीडियोस को देख रहे हैं तो इसी प्रकार का लेटेस्ट और यूनिक वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए आप अपना यूट्यूब चैनल Brothertech को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तो चलिए मैं मिलता हूं बहुत ही जल्द। आज के इस वीडियोस पे इतना ही। Bye bye, take care and भैया थैंक्स फॉर वॉचिंग।